गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, मैं Ravi Kumar, lecturer computer science department, GPC Dungarpur. आज के इस वीडियो लेक्चर में हम सी प्लस प्लस लैंग्वेज में constructors और destructors के बारे में पढ़ेंगे। Constructors फ़ंक्शंस ही होते हैं, क्लास के मेंबर फ़ंक्शन होते हैं, उनकी तरह मेंबर फ़ंक्शन ही होते हैं, लेकिन ये स्पेशल फ़ंक्शन होते हैं। स्पेशल क्यों होते हैं? क्योंकि ये इनिशियलाइजेशन करते हैं किसी ऑब्जेक्ट का, या फिर हम कह सकते हैं कि जब भी कोई ऑब्जेक्ट क्रिएट होता है तब कंस्ट्रक्टर कॉल होता है। The compiler calls the constructor whenever an object is created. Constructors initialize values to object members after storage is allocated to the object. तो कंस्ट्रक्टर इनिशियलाइज करता है वैल्यू को, ऑब्जेक्ट मेंबर्स को। Whereas destructors on the other hand is used to destroy the class object. तो कंस्ट्रक्टर है और डिस्ट्रक्टर दोनों ही फ़ंक्शंस ही होते हैं क्लास के, लेकिन कंस्ट्रक्टर क्या करता है, किसी ऑब्जेक्ट को बनाता है, और डिस्ट्रक्टर क्या करता है, किसी ऑब्जेक्ट को डिस्ट्रॉय करता है। कंस्ट्रक्टर और डिस्ट्रक्टर के नेम हैं, वो जो क्लास का नेम होता है वही रहता है। जैसे क्लास है एनिमल, तो एनिमल नाम का ही रहेगा, और डिस्ट्रक्टर के पहले टिल्ड साइन लग जाएगा। जैसे सिंटेक्स देख सकते हैं, क्लास सी, तो क्लास का नाम हमने रखा, रखा है सी, इसमें public I N T X constructor, फिर सी नाम से हमने इसमें फंक्शन बनाया है, ये सी नाम से फंक्शन है। तो ये सी क्या है, कंस्ट्रक्टर है। यहाँ पर क्या करेगा, ऑब्जेक्ट को इनिशियलाइज करेगा। तो कंस्ट्रक्टर को डिफाइन करते टाइम हमें क्या ध्यान रखना है कि कंस्ट्रक्टर का नेम होगा वो सेम रहेगा नेम ऑफ क्लास के। और constructors में एक बात याद रखनी है कि constructors है वो कभी भी वैल्यू रिटर्न नहीं करते हैं, कोई रिटर्न टाइप नहीं होता इनका। Constructors को हम बाकी जैसे मेंबर फंक्शंस होते हैं उनकी तरह क्लास के अंदर भी डिफाइन कर सकते हैं और क्लास के बाहर भी।
जैसे क्लास के बारे में डिफाइन करते हैं स्कोप रिजोल्यूशन ऑपरेटर यूज़ करके, तो देखते हैं हम class C public I N T I C. तो यहाँ हमने क्या किया, सी को सिर्फ डिक्लेयर करके छोड़ दिया कंस्ट्रक्टर को, और इसको डिफाइन का यहाँ क्लास का एंड हो गया। अब डिफाइन करेंगे क्लास के बाहर स्कोप रिजोल्यूशन ऑपरेटर यूज करते हुए, ये बाहर इसको डिफाइन किया है। कंस्ट्रक्टर्स है वो मेनली तीन टाइप के होते हैं, default constructor, parameterized constructor, copy constructor. Copy constructor को हम अलग से एक वीडियो में देखेंगे, इसमें हम देखेंगे डिफ़ॉल्ट कंस्ट्रक्टर और पैरामीटराइज्ड कंस्ट्रक्टर को। डिफ़ॉल्ट कंस्ट्रक्टर क्या होता है? डिफ़ॉल्ट कंस्ट्रक्टर कोई भी आर्गुमेंट नहीं लेता है, इसमें कोई पैरामीटर पास नहीं करते हैं। सिंटेक्स कुछ इस तरह से होता है, class name, parameter one, parameter two, constructor definition. Example देखते हैं, जैसे हमने एक क्लास बनाई है, उसका नाम है क्यूब, पब्लिक साइड नाम से एक वेरिएबल बना दिया, और क्यूब, ये जो क्यूब हमारा कंस्ट्रक्टर बना है, इसमें जैसा कि हम देख सकते हैं कोई भी पैरामीटर पास नहीं किया गया है, तो ये क्या होता है, डिफ़ॉल्ट कंस्ट्रक्टर कहलाता है, और इसमें साइड की वैल्यू हंड्रेड असाइन कर दी। I N T main cube C, तो सी क्या बनाया, क्यूब का एक ऑब्जेक्ट बना दिया, और C dot side hundred, hundred output आ गया, हंड्रेड अपने वैल्यू पास की थी। इस केस में क्या होगा कि जैसे ही ऑब्जेक्ट क्रिएट होता है तो कंस्ट्रक्टर कॉल होता है, और कंस्ट्रक्टर कॉल करते ही क्या करेगा, वो जो साइड है उसकी वैल्यू है उसको इनिशियलाइज कर देगा हंड्रेड। डिफ़ॉल्ट कंस्ट्रक्टर अगर हम नहीं बनाएंगे तो भी वो अपने आप बनेगा इनिशियलाइज करने के लिए ऑब्जेक्ट को। जैसे क्लास क्यूब बनाई, public I N T side cube C, C out C dot side, तो यहाँ पर हमने कोई कंस्ट्रक्टर हमने नहीं बनाया अपनी तरफ से, फिर भी क्या होगा, कंस्ट्रक्टर है वो कॉल होगा। जैसे साइड की वैल्यू हमने कोई पास नहीं की है तो बाय डिफ़ॉल्ट डिफ़ॉल्ट कंस्ट्रक्टर है वो बनेगा और कॉल भी होगा, और वो साइड के अंदर जीरो या कोई रैंडम वैल्यू इसमें असाइन कर देगा। उसके बाद में डिफ़ॉल्ट कंस्ट्रक्टर के बाद में दूसरा जो आता है वो है पैरामीटराइज्ड कंस्ट्रक्टर। इसमें क्या होता है कि पैरामीटर्स पास करते हैं।
इसको हम एक एग्जांपल से समझ सकते हैं। जैसे यहाँ देख सकते हैं, हमने क्यूब नाम से क्लास बनाई, public I N T side cube I N T X. तो यहाँ पर क्यूब हमने कंस्ट्रक्टर बनाया है और उसमें I N T x एक पैरामीटर पास किया है इंटीजर टाइप का, साइड इक्वल टू एक्स कर दे I N T main. अब यहाँ पर हम जब ऑब्जेक्ट बनाएंगे तो यहाँ पर हमें पैरामीटर पास करना पड़ेगा। तो हमने तीन ऑब्जेक्ट बनाए क्यूब क्लास के, C one, C two, C three, और हमने पैरामीटर में पास कर दिया जो I N T x pass कर रहे थे hundred, two hundred, three hundred. तो ये क्या पैरामीटराइज्ड कंस्ट्रक्टर को कॉल कर लेगा और यहाँ पर तीनों की जो वैल्यूज है हम प्रिंट करवा देंगे hundred, two hundred, three hundred. फिर आता है डिस्ट्रक्टर। डिस्ट्रक्टर भी एक स्पेशल क्लास फंक्शन होता है जो डिस्ट्रॉय करता है ऑब्जेक्ट को जैसे ही ऑब्जेक्ट का स्कोप एंड होता है। डिस्ट्रक्टर ऑटोमेटिक ऑटोमेटिकली कॉल होता है कंपाइलर के द्वारा जब ऑब्जेक्ट आउट ऑफ स्कोप जाता है। तो सिंटेक्स है वो डिस्ट्रक्टर का भी सेम रहेगा जैसे कंस्ट्रक्टर का है, बट उसके नाम से पहले एक टिल्ड साइन लगाएंगे हम। जैसे ये टिल्ड साइन है, ये टिल्ड साइन हम लगाएंगे। तो क्लास बनाई ए, पब्लिक डिफाइन करेंगे डिस्ट्रक्टर को, ये टिल्ड साइन और ए क्लास का नाम, statement. Destructors will never have any argument. तो रिटर्न टाइप तो दोनों का होता ही नहीं है वैसे भी, कंस्ट्रक्टर डिस्ट्रक्टर, और डिस्ट्रक्टर का कोई आर्ग्यूमेंट भी नहीं लेता है डिस्ट्रक्टर। अब एग्जाम्पल से हम एक समझ सकते हैं कि डिस्ट्रक्टर कैसे काम करता है। जैसे हमने क्लास बनाई बी, इसमें कंस्ट्रक्टर बनाया बी, कंस्ट्रक्टर कॉल होगा, एक डिस्ट्रक्टर बनाया बी, ये डिस्ट्रक्टर कॉल होगा। I N T main object one बनाया, I N T X equal to one, if B object constructor called, destructor called for object two. तो यहाँ पर ऑब्जेक्ट जब बनेगा तो कंस्ट्रक्टर कॉल हो जाएगा और जो ऑब्जेक्ट डिस्ट्रॉय होगा तो डिस्ट्रक्टर कॉल हो जाएगा। तो इस वीडियो में हमने कंस्ट्रक्टर और डिस्ट्रक्टर के बारे में पढ़ा। कंस्ट्रक्टर मेनली तीन टाइप के हैं, डिफ़ॉल्ट है, पैरामीटराइज्ड है और कॉपी कंस्ट्रक्टर है। कॉपी कंस्ट्रक्टर को हम अलग से एक वीडियो में पढ़ेंगे, बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है वो भी, और डिस्ट्रक्टर। Thank you.